भगवान राम के एआई इमेजेस इन दिनों Social media पर वायरल हो रही है। एआई द्वारा बनाई गई इस तस्वीर को लेकर दावा किया जा रहा है कि भगवान राम 21 साल की उम्र में ऐसे दिखते होंगे। आइए जानते हैं रामचरितमानस और वाल्मीकि Ramayan में भगवान राम का स्वरूप कैसा बताया गया है। इस आधार पर जानते हैं भगवान राम की एआई इमेज का सच। भगवान राम की एक तस्वीर Social media पर छाई हुई है। तस्वीर को लेकर दावा किया गया है कि इक्कीस साल की उम्र में भगवान राम ऐसे दिखते थे। यह तस्वीर एआई ने बनाई है। तस्वीर Social media पर शेयर करते हुए दावा किया जा रहा है कि वाल्मीकि Ramayan, रामचरितमानस सहित तमाम ग्रंथों में दिए गए भगवान राम के विवरण के आधार पर उनकी ये तस्वीर एआई ने जनरेट की है। Social media पर लोग जमकर इस तस्वीर की तारीफ कर रहे हैं, लेकिन कई लोग इसे भ्रम और गलत बता रहे हैं। आइए जानते हैं तुलसीदास और वाल्मीकि द्वारा लिखी गई Ramayan के आधार पर भगवान राम का स्वरूप कैसा दिखता था। महर्षि वाल्मीकि ने Ramayan में बताया है कि भगवान श्री राम का चेहरा एकदम चंद्रमा की तरह चमकीला, सौम्य, कोमल और सुंदर था। उनकी आंखें कमल की भांति खूबसूरत और बड़ी थी। उनकी नाक उनके चेहरे की तरह ही लंबी और सुडौल थी। उनके होठों का रंग सूर्य के रंग की तरह लाल था और उनके दोनों होठ समान थे और उनके कान बड़े थे और उनके कानों में कुंडल बहुत ही शोभा देते थे। उनके हाथ लंबे घुटने तक थे, जिस वजह से उन्हें जानुभुज कहा जाता है। उनका शरीर एकदम समान था, ना ही ज़्यादा बड़ा और ना ही ज़्यादा छोटा। उनके केश भी बहुत घने, सुंदर और लंबे थे। रामचरितमानस में भगवान राम का स्वरूप कुछ इस तरह बताया गया है। रामचरितमानस के अनुसार भगवान राम की आंखें खिले कमल की तरह थी। भगवान राम के मुख, हाथ और पैर का रंग भी लाल रंग के कमल की तरह है। चेहरे पर तेज और सूर्य की तरह आभा है। उनके तन का रंग नीले जलपूर्ण बादल की तरह सुंदर है। उनका रंग मेघ के समान प्रकाश लिए हुए है। भगवान राम के माथे पर तिलक और उनके शरीर पर मनोहर आभूषण शोभायमान है। अब भगवान राम के स्वरूप को लेकर आपके मन में जो छवि बन रही है, आप उसी छवि में राम का ध्यान कीजिए, क्योंकि तुलसीदास जी ने लिखा है, जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूरत देखी तन तैसी, जिनका मतलब है जो जिस भावना से उन्हें देखता है उसी रूप में प्रभु उसे नजर आते हैं। भगवान राम की छवि को इस एक दोहे में तुलसीदास जी ने व्यक्त कर दिया है और कह दिया है कि प्रभु की छवि तो मनुष्य के मन के अनुरूप है।